Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्तियों का इंतज़ार अब जल्द समाप्त होगा। काफ़ी समय बीत गया, कोई नई भर्ती देखने को मिली नहीं और जो पुरानी भर्तियां थी उसकी परीक्षाएं हो नहीं पाई। अपडेट अब ये फाइनली निकल कर आ रही है कि अशासकीय यानी कि माध्यमिक विद्यालयों में TGT PGT के जो पद होते हैं, 2022 TGT PGT की बात हो रही है, साथ ही साथ राजकीय कॉलेज यानी LT Grade, इन दोनों भर्तियों को एक साथ शुरू किया जाएगा। इसकी तैयारी चल रही है। आपको पता होगा कि LT Grade की एक नई भर्ती आनी है, समकक्ष अर्हता स्पष्ट होने का इंतज़ार किया जा रहा है। साथ ही साथ पाठ्यक्रम एक होने के बाद भी टीजीटी और LT Grade की अर्हताएं अलग अलग हैं, इसको सेम किया जाएगा ताकि आगे कोई भी विवाद ना हो। तो LT Grade का विज्ञापन आना है, समकक्ष अर्हता मामला हल होने का इंतज़ार किया जा रहा है। साथ ही साथ LT Grade और टीजीटी के अर्हताओं में जो भी विवाद है, जो भी अंतर है, उसे समान किया जाएगा। तो आचार संहिता के बाद LT Grade का विज्ञापन निकलना है इसी साल और फिर 2022 की TGT PGT की परीक्षा भी करानी है। देख सकते हैं TGT PGT 2022 का एग्ज़ाम होना है। चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर ये विज्ञापन आया था। नए आयोग से ये एग्ज़ाम कराया जाएगा। आवेदन 2022 में ही पूरा प्रक्रिया पूरा कर लिया गया था। ये परीक्षा हो जाएगी, उसके बाद ही नए आयोग से कोई नया विज्ञापन आएगा। तो सबसे पहले असिस्टेंट प्रोफेसर और 2022 की TGT PGT की परीक्षा कराई जाएगी नए आयोग से, फिर कुछ नए विज्ञापन देखने को मिलेंगे। और वहीं LT Grade की बात करें तो ये भर्ती यूपीपीएससी से होती है, आप लोगों को पता ही होगा। जो भी गवर्नमेंट कॉलेज हैं वहाँ पर भर्तियाँ यूपीपीएससी से होती हैं और आगे भी होती रहेंगी। एडेड विद्यालयों की भर्तियाँ नए आयोग से कराया जाएगा। तो राजकीय विद्यालयों में भी नई भर्ती होनी है। LT Grade के पदों का अधियाचन काफ़ी पहले यूपीपीएससी को प्राप्त हो गया था, लेकिन मामला यहाँ पर फंस गया समकक्ष अर्हता का। साथ ही साथ कुछ विषयों में मैंने बताया आपको कि अर्हता में अंतर है LT Grade और टीजीटी में। जैसे अशासकीय माध्यमिक विद्यालय यानी टीजीटी की बात हो रही है, हिंदी विषय का योग्यता क्या होता है, तो समझते हैं चीज़ों को थोड़ा सा डिटेल में। ये है 2022 टीजीटी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन। टीजीटी हिंदी की योग्यता आप समझिएगा। यहाँ पर दोस्तों आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, ठीक है, दोनों को देखिए। बीए में यदि आपने हिंदी पढ़ा है, ऐसे में इंटर में संस्कृत मांगा जाता है और फिर आपका बीएड है तो आप एलिजिबल हैं। कहने का मतलब ये है कि बीए में आपने हिंदी पढ़ा है और इंटर में संस्कृत पढ़ा है, साथ ही साथ बीएड है तो आप टीजीटी हिंदी के लिए एलिजिबल हैं। आप कक्षा नौ दस के लिए आवेदन कर सकते हैं अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में। और इसका जो दूसरा ऑप्शन है वो ये है कि बीए में आपने यदि हिंदी और संस्कृत दोनों विषय पढ़ लिया है तो इंटरमीडिएट में संस्कृत की अनिवार्यता समाप्त हो जाती है। यानी कि बीए में जिनका हिंदी और संस्कृत दोनों विषय है तो आपका इंटर में संस्कृत हो या ना हो कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, आप एलिजिबल रहेंगे, बीएड चाहिए ही चाहिए। लेकिन वहीं यूपीपीएससी की एलटी हिंदी की बात करें तो 2018 में ये पिछला विज्ञापन आया था और इसकी एलिजिबिलिटी हम यहाँ पर देखते हैं। LT Grade वाले अभ्यर्थी राजकीय विद्यालयों में यानी गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ाते हैं कक्षा नौ दस में, तो यहाँ पर हिंदी की एलिजिबिलिटी ये है कि आपका बैचलर हिंदी में होना चाहिए और इंटरमीडिएट में संस्कृत यहाँ पर अनिवार्य रहता है। आपका बैचलर में सिर्फ हिंदी मांगता है, यदि आपका स्नातक में हिंदी और संस्कृत दोनों है तो भी इंटरमीडिएट में यहाँ पर संस्कृत अनिवार्य है। इंटरमीडिएट में संस्कृत की अनिवार्यता से छूट नहीं मिलती है LT Grade में। तो इसी वजह से पाठ्यक्रम दोनों का सेम है, दोनों को सेम कक्षा में पढ़ाना होता है, चाहे वो एलटी हिंदी वाले शिक्षक हों या टीजीटी वाले। फ़र्क ये है कि एलटी वाले राजकीय विद्यालय में पढ़ाएंगे, टीजीटी वाले एडेड विद्यालय में पढ़ाएंगे, लेकिन दोनों जगह तो यूपी बोर्ड के ही बुक चलते हैं। अर्हताएँ अलग अलग की वजह से मामले कई बार कोर्ट में चले जाते हैं, मामला काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, क्योंकि पिछली बार भी एलटी हिंदी में बहुत सारे अभ्यर्थी चयनित उनका इंटरमीडिएट में संस्कृत नहीं था, तो दोनों की योग्यताओं को सेम किया जा रहा है। इसी प्रकार से कला वगैरह की अर्हता में भी जो विवाद है, हिंदी इंग्लिश सबके विवाद को दूर किया जाएगा और दोनों की अर्हताओं को सेम किया जाएगा। समकक्ष अर्हता हल होते ही LT Grade का विज्ञापन निकलेगा। और 2022 TGT PGT परीक्षा की बात करें तो जुलाई से नया आयोग परीक्षा कराना शुरू कर सकता है। पहले असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम होगा 1017 पदों के लिए, जिसमें एक लाख चौदह हज़ार आवेदन आए हैं। यदि ये एग्ज़ाम जुलाई में हो जाता है तो फिर 2022 TGT PGT चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों वाली परीक्षा अगस्त में कराई जाएगी। डिले हुआ तो सितंबर तक ये एग्ज़ाम होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। जैसे ही नए आयोग में परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति हो जाती है, लंबित परीक्षाओं के डेट्स का ऐलान कर दिया जाएगा। इसी के साथ साथ दोस्तों असिस्टेंट प्रोफेसर की भी एक भर्ती होनी है। चार साल से यहाँ पर भी कोई भर्ती नहीं हुई। 2020 में 128 पदों पर असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती आई थी। इस साल यूपीपीएससी से ही एक और भर्ती असिस्टेंट प्रोफेसर का होगा सात सौ इक्यावन पदों पर। देख सकते हैं अधियाचन वगैरह सब कुछ यूपीपीएससी को मिल चुका है। राजकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर या प्रवक्ता के सात सौ इक्यावन पद खाली हैं। आचार संहिता के बाद ये विज्ञापन भी जारी किया जाएगा। तो जो भी राजकीय विद्यालय महाविद्यालय होंगे वहाँ पर भर्ती यूपीपीएससी से होगी, आप ये समझिएगा। एलिजिबिलिटी की बात करें असिस्टेंट प्रोफेसर का तो यूजी पीजी प्लस नेट या पीएचडी इसमें मांगा जाता है और ये विज्ञापन भी जल्द देखने को मिलेगा। तो यही कुछ महत्वपूर्ण अपडेट थी आप सभी लोगों के लिए। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.